एक नया सबक सीखा है जिन्दगी से आप किसी की जितनी कद्र करोगे आप उतना ही पड़ेसान रहोगे जब इनसान अकेले चलना सीख लेता है तो फिर कोई साथ हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता आपका पडिवार कितना अमीर है ये माइने नहीं रखता आपका पडिवार कितना खुस है ये माइने रखता है जिस घर में बात बात पर बाहर वालों से सलाह ली जाती है वो घर घर नहीं रहता पंचायत घर बन जाता है जहां कोई भी कुछ भी कहकर चला जाता है कुछ लोग इतने घटिया किस्म के होते हैं उनके साथ आप बेसक कितना ही प्यार कर लो पर वो कभी भी आपके नहीं होते जीवन का वही रिष्टा सच्चा है जो आपके पीट पीछे भी आपको सम्मान दे आसान नहीं उस सक्स को समझना जो जानता सब कुछ है पर बोलता कुछ भी नहीं जरूरी नहीं कि अच्छी बाते करने वाला हर इंसान अच्छा हो आजकर साजिस रचने वाले भी बहुत मीठा बोलते हैं किसी की उतनी ही कदर करो जितनी वह आपकी करता है बेहिसाब कदर आपका सुकून तबाह कर देगी किसी को कितना भी अपना मान लो पर वो एक दिन अजनवी होने का एहसास दिलाही देता है सब को दिलासा देने वाले लोग अपने दुखों में हमेशा अकेले ही हो जाते हैं जब वक्त अच्छा चल रहा होता है तब नफरत करने वाले भी चाहने लगते हैं और जब वक्त बुरा चलता है तब आपके चाहने वाले भी नफरत करने लगते हैं एक दूसरे के लिए जीना ही जिन्दगी है इसलिए वक्त उन्हें दो जो तुम्हें दिल से चाहते हैं जैसे धुन बदलने पर लोगों का निर्त बदल जाता है वैसे ही धन आने पर लोगों का पुड़ा द्रिस ही बदल जाता है रिष्टे अगर निभाने हो तो 50 ग्राम के जीब को 60 किलो ग्राम के सरीर पर कभी हावी मत होने देना इस तरह बात करें कि लोग आपको सुनना पसंद करें और इस तरह सुनें कि लोग आपसे बात करना पसंद करें सस्ती चीजे और घटिया लोग सुरू में हमेशा अच्छे लगते हैं पहचान बड़े लोगों के साथ नहीं साथ देने वाले लोगों के साथ होनी चाहिए जिन्दगी ने एक बात सिखाई है दोस्ती करो या प्यार करो लेकिन हद से ज्यादा उम्मीद किसी से मत करो अच्छा इंसान कभी भी मतलबी नहीं होता बस वह दूड हो जाता है उन लोगों से जिने उनकी कदर नहीं होती अक्सर उन्हीं लोगों के दिल तूटते हैं जो हमेशा दूसरों का दिल रखने की कोशिस करते हैं हालाद चाहे जैसे भी हो डटे रहो क्योंकि सही समय आने पर खट्टी केरी भी मीठे आम में बदल जाती है बात थोड़ी कडवी है लेकिन सची है इस दुनिया में जो दर्ध छुपाना सीख गया वह सच में जीना सीख गया जीवन के इस सफर में हम उसी दीन बड़े हो जाते हैं जब अपने आशू खुद ही पोच कर फिर से खड़े हो जाते हैं जिन्दिगी में कुछ अच्छे दोस्तों का होना भी जरूरी है क्योंकि हर वक्त मुहब्बत साथ नहीं देती दुनिया में सब से तेज रफ्तार दुआओं की होती है जो जुबान तक पहुँचने से पहले ही इस स्वर तक पहुँच जाती है कभी भी परिस्थीचियों के हाथ की कटपुतली ना बने क्योंकि आप अपने हालात बतलने का दम रखते हो जिन्दगी सवारने को तो जिन्दगी पड़ी है वो लमा सवार लो जहां जिन्दगी खड़ी है हर इंसान में कोई ने कोई प्रतिभा जरूर होती है लेकिन लोग इसे दूशड़े जैसा बनने में नश्ट कर देते हैं मुचाई पर वो ही पहुँचते हैं जो प्रतिशोद के बजाए पडिवर्तन की सोच रखते हैं अपने आज को या सोचकर बरबाद मत करो कि मेरे पास बहुत सारे कल है जिन्दगी हमेशा प्लान के हिसाब से नहीं चलती लेकिन जो समस्याय आती है वो आपको और बहतर बनाती है रोने से दर्द खत्म नहीं होता लेकिन दिल को सुकून जरूर मिलता है दर्द कितना खुश नसीब है जिसे पाकर लोग अपनों को याद करते हैं और दौलत कितनी बदनसीब है जिसे पाकर लोग अक्सर अपनों को ही भूल जाते हैं जल्द मिलने वाली चीजे ज्यादा दिनों तक नहीं चलती और जो चीजे ज्यादा दिन तक चलती है वो जल्दी नहीं मिलती। कोई अगर आप पर आँख बंद करके भरोसा करता है तो उसे कभी यह एहसास मत दिलाना कि वो अंधा है। को भूल जाते हैं और ना करो तो लोग याद रखते हैं। जो लोग मुझे गलत समझते हैं मुझे उनसे कोई शिकवा नहीं क्योंकि जिसमें जितनी समझ होती है वो उतना ही समझते हैं। कुछ पन्ने क्या फटे जिन्दगी की किताब से जमाने ने समझा हमारा दोड ही बदल गया। कभी किसी को जीते जी भी कन्दा दे दिया कीजिए। जरूरी नहीं हर रस्म मौत के बाद ही निभाई जाए। कभी कभी ठोकडे भी अच्छी होती है एक तो रास्ते की रुकावटों का पता चलता है और दूसरा संभालने वाले हाथ किसके हैं ये भी पता चलता है। इंसान का सोभाब कुछ इस तरह हो रहा है, जो लेकर जाना है उसे छोड रहा है, जो यहीं रह जाना है उसे जोड रहा है, जिन्दिगी में कामयाब होने के लिए एक बात हमेशा याद रखना, पाउ भले ही फिसल जाए, पर जुबान को कभी फिसलने मत देना, क्योंकि अपने पाउ के कारण जाल में फ़कते हैं, पर अन्तु मनुष्य अपने जुवान के कारण